Welcome to H N W T V. आज हम Tamdura capsule के बारे में पूरी जानकारी देंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Tamdura capsule का कॉम्पोजिशन। Tamdura capsule दो दवाओं का मिश्रण है, टैम्सुलोसिन शून्य दशमलव चार मिलीग्राम और ड्यूटास्टेराइड शून्य दशमलव पाँच milligram. Manufacture by Sun Pharmaceutical Industries Limited. Storage तीस डिग्री सेल्सियस से नीचे स्टोर करें। Tamdura capsule का उपयोग बढ़े हुए प्रोस्टेट ग्रंथि वाले पुरुषों के इलाज के लिए किया जाता है। ये पेशाब करने में कठिनाई या बार बार शौचालय जाने की आवश्यकता जैसे लक्षणों से राहत देने में मदद करता है। इसका उपयोग prostate cancer को रोकने के लिए नहीं किया जाता है। उत्पाद परिचय। Tamdura capsule को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसे प्रत्येक दिन एक ही समय पर लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर आपके लिए सबसे उपयुक्त खुराक लिखेंगे। अधिकतम लाभ प्राप्त करने और अपने लक्षणों का प्रभावी ढंग से इलाज करने के लिए आपको खुराक नहीं छोड़नी चाहिए, भले ही आप अच्छा महसूस कर रहे हों। लक्षणों में सुधार दिखने में चार सप्ताह तक का समय लग सकता है, लेकिन इसे नियमित रूप से लेते रहें। यदि आपके लक्षणों में चार सप्ताह के बाद भी सुधार नहीं होता है या वे बदतर हो जाते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा के सबसे आम दुष्प्रभावों में नपुंसकता, कामेच्छा में कमी, स्तन दर्द और स्खलन विकार शामिल हैं। यदि ये दुष्प्रभाव आपको चिंतित करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो सलाह के लिए अपने डॉक्टर को बताएं। आपको चक्कर या उनींदापन भी महसूस हो सकता है। जब आप पहली बार ये दवा लेना शुरू करते हैं तो ये जोखिम अधिक होते हैं। याद रखें, आपके डॉक्टर ने आपको ये दवा इसलिए दी है क्योंकि इसके फायदे साइड इफेक्ट के जोखिम से अधिक हैं। Tamdura capsule महिलाओं या बच्चों को नहीं लेना चाहिए। अगर आपको निम्न रक्तचाप या लीवर या किडनी की बीमारी है तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। ये दवा उपयुक्त नहीं हो सकती। यह अन्य दवाओं को भी प्रभावित कर सकता है या उनसे प्रभावित हो सकता है। इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। आपका डॉक्टर आपके रक्तचाप की बार बार जांच कराने की सलाह दे सकते हैं। शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं। कोई भी बड़ी साइड इफेक्ट हो तो डॉक्टर से संपर्क करें और कोई भी जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। नए नए medicine की जानकारी के लिए H N W T V को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लिए हो तो घंटी का बटन दबाना ना भूले। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे और दोस्तों को शेयर कर दे। धन्यवाद।